हेलो फ्रेंद्स वेलकम बैक टू निदे की रसोई तो आज हम बनाएंगे करेले का भरवा जो की बहुत ही टेस्टी बनता है इसके लिए मैंने करेले को अच्छे से छील लिया है तोलिया है और इसको हम कट करके इसके बीज को निकाल लेते हैं और इसके बीज को हमें फेकना आढ़ एक सब्सक्राइब करने नहीं है सिसका भी विल्स के लिए घ्ल Nicholas के लिए पर निम तक में टर्मकर नहीं है नहीं नहीं की अधी जिए अग्यन है और देंचोरकर दून तक परक्राज ना इन जाए तक शरूल है और उसके बाद हम तयार कर लेते हैं इसके स्टफिंग यानि मसाले को तो उसके लिए एक बार एक प्याज मैंने कट कर लिया है और ये जो बीज मैंने ग्राइंड किया था वो डाल देते हैं इसमें डाल देते हैं दो चम्मच, अद्रक, लैसुन और हरी मिर्च का पेस्ट इसके बाद हल्दी लाल मिर्च पाउडर जितना आपको खाना है सौफ आप जरूर डालेगा टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा और यह सबजी मसाला देड़ चम्मच और यह है आमचूर पाउडर आपसे स्टिप मत करिएगा और नमख अपने स्वाद के अनुसार और अब हमेने अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद मैंने नारियल का एक चम्मच पुरादा डाला इसे टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा आप इसे जरूर ट्राई करिएगा और इसके बाद हम इसे अच्छे से क्रेले में फिल कर लेते हैं अब हम इसे एक धागे से अच्छे से बांध लेते हैं ताकि इसकी स्टफिंग बाहर नहीं निकले इसके बाद हम इसके किनारों को कट कर लेते हैं इसके किनारों को आप सबसे पहले ही मत कट कर लेजिएगा नहीं तो इसे बनाने में दिक्कत आ सकती है और उसके बाद हम ये तेल पैन में गरम कर लेते हैं और आ लेम पे हम ये सारे करेले डाल देते हैं और इसको थोड़ा सा चला देते हैं 1-2 मिनट के बाद और कवर करके रख देते हैं 5 मिनट के लिए इसके बाद हम दूसरे साइड को भी अच्छे से इसमें सेख लेते हैं इसमें बहुत ज्यादा हमें तेल का इस्तिमाल नहीं किया है तो यह बहुत ही हेल्दी है और सबको बहुत अच्छा लगेगा इसके बाद यह जो बची हुई स्टफिंग है मसाला है इसमें मैंने एक बड़ा टमाटर कट कर दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और थोड़ा से इसमें नमक हम डाल देते हैं और इसके बाद इसको डाल देंगे अपने करेले में जिससे इसका टेस्ट बहुत जाएगा और हमारे मसालों का भी बहुत अच्छा उपयोग हो जाएगा और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको ढग देंगे और पांश मिनट के लिए उसके बाद तयार हो गया हमारा बहुत तेज़ी सब्जी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा मैं है सब्सक्राइब